डमित्री इवानोविच मेंडलिफ 1834-1907 रूसी रसायन अग्य मेंडलिफ को आवर सार्णी का जनक कहा जाता है इसके साथ साथ रूसी रसायन युद्योग और खनन के आधुनी की करण में उनका बड़ा योगदान रहा उन्होंने पेट्रोलियम की उत्पत्ती के लिए एक सिध्धान्त भी प्रतिपादित किया रसायन शास्तर अध्यापन की एक नई पधती विक्सित करने के उनके प्रयास के परिणाम स्वरूप तत्वों की आवर सार्णी को व्यवस्थित स्वरूप मिला 4.6 मेंडेलिफ का वर्गीकरण मेंडेलिफ क्लासिफिकेशन तत्वों का वर्गीकरण का मुख्यश्रे रूसी रसायनग्य डमित्री इवानोविच मेंडेलिफ को जाता है तत्वों की आवर सार्णी के प्रारंभिक विकास में उनका प्रमुख योगदान रहा जब मेंडेलिफ ने अपना कारेप आरंभ किया तब 63 तत्व ग्याद थे उन्होंने तत्वों के परमानुभार एवं उनके भौतिक तथा रसायने गुणधर्मों के बीच संबंधों का अध्ययन किया रासाइने गुणधर्मों के अंतरगत मेंडेलीफ ने तत्व के ओक्सीजन एवं हाइड्रोजन के साथ बने योगिकों को चुना क्योंकि दोनों तत्व अत्यंत सक्री हैं तथा अधिकांश तत्व के साथ योगिक बनाते हैं उन्होंने 63 काड लिये एवं प्रते काड पर अलग अलग तत्वों के गुणधर्मों को लिखा समान गुणधर्मों वाले तत्वों के समुह बनाने पर उन्होंने पाया कि तत्व अपने परमानु भार के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित हो गय थे उन्होंने अधिकांश तत्वों को एक सार्णी की तरह व्यवस्थित कर दिया, जिसमें समान गुणधर्म वाले तत्व एक दूसरे के नीचे आते थे। यह भी देखा गया कि समान गुणधर्म वाले तत्व एक निश्चित अंतराल के बाद फिर आते हैं। इस आधार पर मेंडेलिफ ने आवर्थ नियम बनाया कि तत्वों के भौतिक और रासाइने गुण उनके परमानू भारों के आवर्थी फलन होते हैं। मेंडेलिफ की आवर्थ सार्णी में उर्धो इस्तम्भ को समू या वर्ग गुरुप कहते हैं तथा शैतिस पंक्तियों को आवर्थ पिरियेट कहते हैं। मेंडेलिफ आवर्थ सार्णी का प्रकाशन 1872 में एक जर्मन पत्रिका में हुआ। सार्णी के उर्धो इस्तम्भ के शीर्ष पर आउकसाइड तथा हाइड्राइड के सूत्र दिये गया। जिसमें अंग्रेजी का अक्षर आर समू के किसी तत्व को प्रदर्शित करता है। अर्थात कार्बन के हाइड्राइड CH4 को RH4 तथा ऑकसाइड CO2 को RO2 लिखा गया। मेंडेलिफ ने किसी तत्व की समूह में इस्तिती का निर्धारण उसके योगिकों के आधार पर किया। योगिक के सूत्र द्वारा तत्व की सयोजक्ता ग्याद की। किसी वर्ग या समूह की क्रम संख्या उस वर्ग के तत्व की आकसीजन के सापेक्ष सयोजक्ता दर्शाती है। जैसे जिस तत्व के ओक्साइड का सूत्र R2O है वे प्रथम समुह में और जिनका सूत्र RO है उन्हें दृतिय समुह में रखा गया क्या आप बता सकते हैं कि तृतिय समुह के ओक्साइड का सूत्र क्या होगा इस प्रकार प्रथम दृतिय और तृतिय समुं के तत्वों की सयोजकताएं क्रमश एक दो और तीन हैं रूसी रसायनग्य दिमित्री इवानोविच मेंडेलिफ के द्वारा एक आवरसाणि का निर्माण किया गया जिसे मेंडेलिफ आवरसाणि कहा जाता है इस प्रकार 63 तत्वों वाली प्रथम आवरसाणि तयार हुई जिसे मेंडेलिफ आवरसाणि कहा गया 4.6.1 मेंडेलिफ आवर्षार्णी की उपलब्धियां Achievements of Mendeleaf's Periodic Table पहला तत्वों के अध्ययन में सहायक मेंडेलिफ की आवर्षार्णी में प्रतेक आवर्थ में तत्वों के गुणों में क्रमिक परिवर्तन दिखाई देता है वहीं एक वर्ग के तत्वों के गुणों में समानता पाई जाती है अतह किसी वर्ग के एक तत्वों के सामाने गुणों की जानकारी होने पर उस वर्ग के अन्य तत्वों के गुणों के बारे में आसानी से जाना जा सकता है इस प्रकार मेंडेलिफ की आवरसार्णी तत्वों के अध्ययन में सहायक हुई दूसरा ने तत्वों की खोज में सहायक मेंडेलिफ ने अपनी आवरसार्णी में कुछ इस्थान रिक्त छोड़ दिये थे इन रिक्त स्थानों को दोश के रूप में देखने के बजाए मेंडेलिफ ने कुछ ऐसे तत्वों के अस्तित्व का अनुमान लगाया जो उस समय तक ग्यात नहीं थे इनका नामकरण उन्होंने उसी समुह में इससे पहले आने वाले तत्व के नाम में एका उपसर्ग लगा कर किया उदाहरण के लिए बाद में खोजे गए तत्व स्कैंडियम, गैलियम, जर्मेनियम को क्रमश, एका बोरॉन, एका एलुमूनियम तथा एका सिलिकन कहा तीसरा, संदिग्द परमाणु भार में सुधार, मिंडिलिफ की आवरसार्णी में बेरिलियम के परमाणु भार को संयोजकता के आधार पर ठीक किया गया इसे त्री संयोजक नमान कर द्वी संयोजक माना और उसका अस्थान लीथियम और बोरॉन के बीच रखा गया इंडियम, यूरेनियम आधी तत्वों के परमाणु भारों में भी इसी प्रकार सुधार किया गया चौथा, अक्रिय गैसों को स्थान मिंडिलिफ के समय तक हीलियम, नियोन और और औरगन जैसी अक्रिय गैसों की खोज नहीं हुई थी इसलिए आवर सार्णी में इनके लिए कोई इस्थान नहीं रखा गया था जब इन गैसों की खोज हुई तो इन तत्वों का एक अलग समुह बना कर आवर सार्णी में नौवा इस्तंभ शुन्य समुह के रूप में वैग्यानिक रेम से द्वारा जोडा गया मेंडेलिफ पहले वैग्यानिक थे जिन्होंने सफलता पूर्वक सभी ग्यात तत्वों को वरगी कृत किया उनका अनुमान था कि भविश्य में ने तत्वों की खोज होगी इसलिए उन्होंने ने तत्वों के लिए आवर सार्णी में रिक्तिस्थान रखा इस प्रकार मेंडेलिफ आवर सार्णी ने खोजे जाने वाले तत्वों के गुण धर्मों की पूर्व घोशना करने में सफल हुई उदाहरन के लिए मेंडेलिफ के द्वारा तत्व गैलियम की भविश्यमानी की गई उन्होंने इस तत्व को एका अलूमीनियम नाम दिया इस तत्व के लिए परमाणुभार, घनत्व, गलनांक, सैयोजक्ता, खोज के तरीके तथा आकसाइड के सूत्र के संबंध में मेंडेलिफ के द्वारा प्रस्तुत किये गए मान, गैलियम के अधिक निकट पाए गए मेंडेलिफ के समय अक्रिय गैसों की खोज नहीं हुई थी फिर भी आवरसार्णी इस प्रकार तयार की गई थी कि बाद में जब उनकी खोज हुई तो उन्हें आवरसार्णी में बिना किसी बड़े बदलाव के अलग इस्थान दिया जा सका 4.6.2 मेंडेलिफ आवरसार्णी की सीमाय लिमिटेशन्स ओफ मेंडेलिफ स्पिरियोडिक टेबल पहला हाइड्रोजन का इस्थान अनिश्चित इसलिए यह निश्चित नहीं किया जा सका कि उसे किस वर्ग में रखना उचित होगा 2. भारी तत्वों को हलके तत्वों से पहले रखा जाना सईयोजक्ता के अनुसार रखे जाने पर कुछ इस्थानों पर भारी तत्वों को हलके तत्वों से पहले रखा गया जो मेंडेलिफ नियम के अनुसार नहीं है जैसे कोबाल्ट पर्माणूभार 58.9 को निकैल पर्माणूभार 58.7 के पहले रखा गया तीसरा, समिस्थानिकों को अलग-अलग स्थान नहीं दिया जाना किसी तत्व के समिस्थानिकों के रासायनी गुणधर्म, समान, किन्तु परमानु भार अलग-अलग होते हैं अतह उन्हें आवद सार्णी में अलग-अलग स्थान मिलना चाहिए परन्तु मेंडलिफ आवत सार्णी में समिस्थानिकों के लिए कोई स्थान नहीं था चौथा एक तत्व से दूसरे तत्व की ओर बढ़ने पर परमानो भार नियमित रूप से नहीं बढ़ना इसलिए यह अनुमान लगाना कठिन हो गया कि दो तत्व के मध्य कितने तत्व खोजे जा सकते हैं विशेश कर जब हम भारी तत्व पर विचार करते हैं तो कठिनाई आती है मैंडलिफ आवर सार्णी की सीमाएं मैंडलिफ हाइडरोजन को आवर सार्णी में सही स्थान नहीं दे सके हाइडरोजन शारधातौं के समान गुण प्रदर्शित करता है साथ ही हेलोजन तत्वों के समान भी गुण दर्शाता है एक ही तत्व के समस्थानिकों के परमानुभार भिन्न होते हैं अता प्रतेक समस्थानिक को आवरसानी में अलग-अलग इस्थान मिलना चाहिए था चुकि समस्त समस्थानिक रासायनिक रूप से समान थे इसलिए उन्हें एक ही इस्थान दिया गया आवर सार्णी में कुछ स्थानों पर अधिक परमानुभार वाले तत्वों को उनसे कम परमानुभार वाले तत्वों के पहले रखा गया। झाले तत्वों के परमानुभार वाले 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 त झाल झाल